बिसम अल्लाह रह्मान रहीम अस्सलाम अलेकुम प्यारे दोस्तों मैं आज आपको बार बार पेशावाने की छे वजहात और उनका इलाज बताने जा रहा हूँ आगे बढ़ने से पहले आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और पर रख दे और इस वीडियो में आखिर तक बने रहें इंशालला आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी नमबर एक जिसमें में बहुत ज़्यादा फ्लोईड याने लिक्वीड का होना नमबर दो कॉफी चाय या एलकोहल जैसे डॉराटिक्स का इस्तेमाल नमबर तीन पेशाप की नली का इंफेक्शन नमबर चार ओवर एक्टिव मसाले नमबर पांच परेशानी या बेचेनी की हालत में होना नमबर च्छे डियाबेटीज टाइप 1 टाइप 2 की अलामत अगर दिन में 8 बार से ज्यादा पेशाप करने की ज़रूरत महसूस होती है तो ये किसी बिमारी की अलामत हो सकती है ऐसी हालत में किसी डॉक्टर की सलाले हलाकि कुछ ऐसे घरेलू नुस्के अपनाए जिन से बार बार पेशाप आने की वज़े से राहत पाई जा सकती है खास बात ये है कि घरेलू नुस्कों के इस्तेमाल से जिस्मंपर कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा घरेलू नुस्के नमबर एक दालचिनी दालचिनी का रोजाना इस्तेमाल से किड्नी सेफ रहती है ये बार बार होने वाली पेशाप की प्रॉब्लम को दूर करता है दालचिनी के पाउडर को 3-4 बार खाने के साथ ले अमला अमले का इस्तेमाल करते रहने से ब्लैडर का इन्फेक्शन कम होता है इससे बार बार पेशाप आने की प्रॉब्लम दूर होती है इसके इस्तेमाल के लिए सबसे पहले अमले को पीच ले और शहद में मिला कर खा ले इसे केले के साथ खाने से ज़्यादा फाइदा होता है इन्शाल्ला आपको मेरी बताई हुई बातों से मदद नहीं